Hi guys and welcome back to my channel Prachi's Diary. I hope आप सब अच्छे होंगे। और ये है अभी जो है वही शाम का टाइम, वही छः सात बजेगा। तो ये आ गया था छुटकू रुद्रांश, तो बस उसी के साथ में ये पार्थ कर रहा है मस्ती। और ये जो है काला चश्मा लगा के जो है इसके साथ सब कर रहे हैं मस्ती। तो ये देखो कैसे फ़ोटो वगैरह जो है अपनी क्लिक करवा रहा है।
अरे बटरफ्लाई लग रहा है भाई।
अलेक्सा, प्ले काला चश्मा।
बटरफ्लाई,
Chashma by Umar Arshi, Badshah and Neha Kakkar on Amazon Music.
butterfly.
और बस फिर ये है जो है वही डिनर का टाइम। तो मैं जो है यहाँ पे बना रही हूँ, एक तरफ मेरी जो है बन रही है मूंग की दाल, और ये मैं जो है थोड़ी सी मूंग की दाल भिगो रही हूँ क्योंकि कल बनाना है मुझे मूंग दाल का चीला। तो बस यहाँ पे मैंने ली है ये मूंग की दाल और इसमें मैं जो है थोड़ी सी ऐड कर दूँगी मसूर की दाल, वो बिना छिलके वाली। अगर अभी है मेरे पास तो वो डाल देती हूँ, बट अगर नहीं होती है तो मैं वो जो छिलके वाली होती है साबुत, वो भी जो है डाल देती हूँ, क्योंकि इसका जो मूंग दाल मूंग दाल जो ये मैंने भिगोई है तो ये भी जो है छिलके वाली है, क्योंकि मुझे जो है अच्छा लगता है इसका चीला बनाना या वो, तो एक जो बिना छिलके वाली होती है फिर उससे वो मुझे एकदम प्लेन लगते हैं। तो इससे अगर जब मैं इनके मुंगौड़े भी बनाती हूँ तब भी ज़्यादा करके कोशिश करती हूँ कि ये छिलके वाली हो, अगर नहीं होती है तो फिर इसके लिए मैं जो है बिल्कुल साबुत भिगो देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दी है ये थोड़ी सी ये आ, उसकी मसूर की दाल और ये थोड़ी सी मूंग की दाल। बस ये जो है रात भर में भीग जाएगी और तब तक जो है मेरी बन जाएगी दाल। तो अब मुझे जो है तैयारी करनी है उसके तड़के की। तो यहाँ पे मेरे पास रखी थी कुछ गाजर, तो मैं सोच रही हूँ कि अभी बस इसका भी सीज़न जाने वाला है गाजर का, तो इसका जो है बना लूँ थोड़ा सा हलवा। तो वही ये एक के जी के करीब जो है होंगी गाजर, और ये रखे रखे मैंने डाल तो दी थी जो है फ्रिज के अंदर, बट जो थोड़ी वैसी थी तो वो भी जो है कुछ कुछ मतलब लग रही थी कि जल्दी फिर ख़राब हो जाएंगी। तो बस मैंने इनको रख दिया है अभी छील करके, और फिर मैं बाद में बनाऊंगी हलवा। तो यहाँ पे मेरी मूंग की दाल पक गई, अब मुझे जो है उसका तैयार करना है, जो है बस तड़का देना है। तो यहाँ पे मैंने कट कर ली है एक ये प्याज और बस यहाँ पे मिर्ची और कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, और एक तो जो है लौंग एकदम से कूट के जो है डाल दूँगी। और बस ये तड़का हो गया तैयार। तो मैंने यहाँ पे जो है ले लिया था थोड़ा सा घी और बस वही प्याज और थोड़ा सा मिर्च, और यहाँ पे मैंने तीन चार लौंग जो है ऐड करी थी। तो बस ये जो है इस तरीके से थोड़ा कर दो तो दाल थोड़ी सी जो है टेस्टी लगती है, मिर्च वगैरह पड़ जाता है तो, नहीं तो एकदम से फिर प्लेन लगती है। और बस यहाँ पे डिनर वगैरह सब हो गया है। और इसके बाद अब मुझे ये जमाना है दही, तो वो मैं दूध को जो है थोड़ा थोड़ा सा गुनगुना कर लूँगी। और बस ये हाफ चम्मच के करीब है ये दही, और इसमें जो है लगा दूँगी जामन।
और अभी तो जो है ठंड हो रही है बट वही है कि अब धीमे धीमे चली जाएगी, सुबह शाम हो रही है। तो मैंने इसे गुनगुना कर दिया और जब बहुत ज़्यादा जाड़ा था तब मैं सोच रही थी पहले कि दही जमाने वाली जो मशीन होती है वो ले लूँ, बट ले तो लो कि फिर वही है कि इतनी किचन में जो है तरह तरह की चीज़ें हो जाती हैं कि रखने के लिए फिर जगह नहीं बचती, तो यही सोच के फिर मैंने नहीं लिया। और जब ज़्यादा ठंड थी तो उस टाइम मैं जो है दूध को जैसे गुनगुना होता है उससे थोड़ा सा जो है ज़्यादा गर्मा के और उसमें लगा दिया दही का जामन और फिर उसमें ढक देती थी या प्लेट या ढक्कन। और फिर ये है मोटी सी टॉवल, तो इसकी है कम से कम चार लेयर और बस चारों तरफ से दबा के इसको अच्छे से पैक कर दो और इसके ऊपर ये जो है कैसरोल का ढक्कन और इसके ऊपर मैं एक और जो है मोटा कपड़ा इस तरीके से डाल देती थी, तो दही एकदम बढ़िया जो है जम के तैयार हो जाता था। वही छः सात घंटे में इतनी सर्दी पड़ गई इस बार मैंने जो है जमाया, बड़ा अच्छा जम गया है। तो आप भी जो है ठंड के टाइम पे यही करो। तो अभी भी थोड़ी थोड़ी सर्दी थी तो इसलिए मैंने जो है ये टॉवेल रख दिए हैं, नहीं तो फिर ऐसा ना हो कि जो है मैं ना रखूँगी अभी सर्दी का, मैं फिर जब सुबह चाहिए हो तो वो फिर जमेगा नहीं, तो इसलिए मैंने जो है इसे अच्छे से पैक कर दिया है। और मैंने जमाया था इसे वही ग्यारह बजे के करीब और ये अभी है सुबह जो वही आठ बजे के टाइम, तो एकदम बढ़िया जो है जम के तैयार हो गया है। और बस अब जो है इसके बाद मुझे बनानी है आलू और फूल गोभी की सब्जी। तो मैं सोच रही हूँ कि आज ये दही अच्छे से जो है जम गया तो मैं बनाऊँगी इसकी मट्ठा की आलू, जो कि इसमें आलू बॉईल करके वो जो बनाई जाती है तो वो अच्छी लगती है। और बस यहाँ पे मैं बना रही हूँ फूल गोभी और आलू की सब्ज़ी, तो इसको मुझे जो है छोटा-छोटा कट करके फ्राई करना है। और यहाँ पे जो है मैंने डाल दिया है कढ़ाई में ऑयल, और मैंने यहाँ पे बहुत सारा ऑयल इसलिए नहीं डाला इकट्ठे क्योंकि कोई भी सब्ज़ी जब जो है ये इस तरीके से फ्राई करो तो वो पूरा जो है ऑयल एब्जॉर्ब कर लेती है, और फिर जब बाद में प्याज भूननी पड़ती है तब फिर ऑयल डालो तो फिर बाद में वो जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए मैंने बस थोड़ा सा इसमें डाला है कि थोड़ी थोड़ी सी फ्राई हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं करनी। और इसमें जो है डालने के लिए बस वही एक मैंने प्याज ली है और ये हरी मिर्च और दो तीन जो है लहसुन की कली और ये अदरक डाल दिए कूट के, नहीं तो फिर टुकड़े करके डालो तो कभी-कभी जो है चॉप नहीं होती अच्छे से, इसलिए मैंने इसे जो है कूट के जो है अच्छे से डाल दिया है। और बस इसको जो है चॉप कर लो। तो अब जो है जब तक पत्ता गोभी और आलू हो गई है फ्राई, और बस मैंने जो है कढ़ाई में इतना ये जो है प्याज फ्राई करने के लिए ऑयल डाला है कि जितने में ये बस फ्राई हो जाए, क्योंकि फिर बाद में बहुत ज़्यादा इसमें जो है सब्जी में ऑयल ऑयल हो जाता है, तो इसलिए बस मैंने जो है थोड़ा सा ऑयल जो है यूज किया है, क्योंकि ऑलरेडी वो थोड़े ऑयल में फ्राई हो चुकी है तो सब्जी बाद में अच्छी बन जाएगी। और यहाँ पे बस वही हल्दी, धनिया और गरम मसाला और लाल मिर्च अगर आपको डालना हो वो डाल दिया। और ये जो है फ्राई करी थी जो पत्ता गोभी और आलू।
तो ये भी मतलब अच्छी तरीके से तो नहीं पकी है और बस इसमें जो है नमक डाल के मैं इसे ढक दूँगी तो ये पंद्रह मिनट में आराम से सब्ज़ी फिर पक जाएगी। और इसके बाद में मैंने जो है जो कल रात में भिगो दी थी ये मूंग की दाल और ये मसूर की दाल, तो ये अच्छे से भीग गई और मुझे बनाना इसे इसका मूंग दाल का चीला। तो यहाँ पे मेरे पास जो है रखे थे ये काले चने भीगे हुए, तो मैंने पूरे जो है साबुत यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पे डाला है थोड़ा सा जीरा और ये थोड़ी सी हींग, क्योंकि इससे चाहे बेसन का चीला बनाओ तो अच्छा लगता है थोड़ा डाल के। और यहाँ पे जो है ऐड कर दिया थोड़ा सा नमक और बस इसमें जो है पानी डाल के इसे मोटा मोटा एकदम बारीक पेस्ट तो नहीं बनाऊंगी, थोड़ा सा मोटा जो दरदरा टाइप का होता है उस टाइप का बनाऊंगी। तो उससे जो है मूंग दाल का चीला थोड़ा सा क्रिस्पी बनता है। तो मैं दाल भी ज़्यादा करके कोशिश करती हूँ कि बस यही छिलके वाली जो है भिगो दो और पीस लो, तो उससे या इसके मुंगौड़े वगैरह बनाओ तो फिर बढ़िया बनते हैं। और यहाँ पे सब्ज़ी पक के तैयार हो गई है और बस अब जो है बनाना है मुझे ये चीला। तो मेरी रोटी भी जो है बन गई है एक तरफ और ये मैंने जो है बना दिया है यहाँ पे चीला। तो मेरे पास ये तवा था और ये जो है इस तवा में बस ये फ़ायदा कि आप जो है बड़ा सा एक चीला हो या डोसा हो इसमें जो है फैला सकते हो। तो जब मैंने कल वाली वीडियो डाली थी तब मैंने इसमें जो है फ़र्स्ट टाइम जो है डोसा बनाया था, तो मुझे लग नहीं रहा था कि पता नहीं कैसा बनेगा नहीं बनेगा, बट जो है अच्छा बना था। और इसमें आज मैंने ये चीला भी बनाया, तो ये भी आप जितना बड़ा फैला सकते हो उतना बड़ा आराम से जो है फैल जाएगा और मतलब अच्छा बनता है। इसकी थिकनेस भी इतनी अच्छी है कि मैं जो है अभी इस टाइम पे हाई फ्लेम की हुई है और ये एकदम जल नहीं रहा है कि एकदम से कोई चीज़ डालो कि वो एकदम से काली हो गई, नहीं, इसकी जो है थिकनेस अच्छी है। तो ये जो है सही काम कर रहा है, कोई भी चीज़ मतलब जल नहीं रही इसमें। तो ये तो मेरे यूज का लगा, पहले तो लग रहा था पता नहीं कि कैसा बनेगा, बट वही है कि ये तवा साइज़ में अपने से थोड़ा सा बड़ा है, तो हो सकता है जो किचन की रैक वगैरह हो तो उसमें ना आए। तो मैंने इसमें जहाँ पे टंकी वगैरह रहती है बड़ा बड़ा सामान, मैंने उसको वहाँ पे जो है रखा है, क्योंकि ये नॉर्मल है नहीं, तो हो सकता है अगर रैक छोटी हो तो फिर आएगी नहीं। और बस ये जो है बन गया है मूंग दाल का चीला और इसके साथ में रखी थी कोकोनट की चटनी। तो ये हो जाएगा Aaj Ka Breakfast. तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe ज़रूर करना और कमेंट के थ्रू ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और बस फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care. और जो भी मेरे चैनल में नए हैं तो आ, वो लोग भी जो है आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो और जो है इसकी बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि जो है आने आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिल सके।